Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं data interpretation. ये Part 2 वीडियो है। पार्ट 1 वीडियो में हमने जो कवर किया था वो था पाई चार्ट और बार ग्राफ। यहां पर अब हम कवर करेंगे लाइन ग्राफ और Table Graph. ठीक है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ पूरा SSC, CGL एंड CHSL का कोर्स आपको प्रोवाइड किया गया है। आज कई लोगों को इंतजार भी था कि कब कोर्स कंप्लीट होगा, तो आज अंतिम दिन है, यहाँ पर सारा सिलेबस जो है कंप्लीट हो, हो जाएगा आज के दिन में। ठीक है, और साथ ही साथ आपको ये भी समझना है कि आने वाले दिनों में, जैसे कि बताया गया था अप्रैल के महीने में प्रैक्टिस सेशंस होंगे, तो प्रैक्टिस सेशंस कंटिन्यू रहेगा नेक्स्ट वीक से। ठीक है, जिसमें कि हम SSC, CGL, CHSL के मॉडल पेपर के साथ साथ कुछ ऐसे भी पेपर्स डिस्कस करेंगे जो हमने खुद क्रिएट किया है। ठीक है, तो बने रहिएगा और सारे प्रिपरेशन आप पूरे हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं और इसका फायदा जरूर उठा सकते हैं। ठीक है, और SSC, CGL वालों के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा है, हार्डली 10 दिन का समय है, लेकिन CHSL वालों के लिए अभी ऑलमोस्ट 2 मंथ्स का समय है। तो इन प्रैक्टिस सेशन का भरपूर मात्रा पे यूज करिए, क्योंकि काफी फायदा आपको होगा। सेल्फ स्टडी के लिए भी आपके पास टाइम है, लगभग 2 महीने का टाइम आपके पास है। ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ मई यानी कि काफी समय है, एक महीना पूरा, और सेकेंड मंथ जो भी है उसका लास्ट है। ठीक है, अगर जून में आपका पेपर आया तो 2 महीने से ज्यादा समय है आपके पास। तो अब आप टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत करिए, पूरे जोर से आप यहाँ पर स्टार्ट कर दीजिए अपने प्रिपरेशन को। अगर अभी भी आपने स्टार्ट नहीं किया है तो भी आपके पास काफी समय है कि आप सारे प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियोज उसको आप कवर करके अपने प्रिपरेशन को बढ़िया कर सके। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं आज के इस वीडियो लेक्चर को, जिसमें कि हम डिस्कस करेंगे पहले लाइन ग्राफ यानी कि रेखा चित्र। रेखा चित्र जो है भाई इस तरीके से रहता है आपका एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में कुछ इस तरीके से आपका, इस तरीके से आपका ग्राफ जो है रहता है। इस ग्राफ के तहत कुछ वैल्यूज आपको दिए रहते हैं और इस वैल्यूज को आपको निकालना आना चाहिए। अगेन जो क्वेश्चंस आते हैं वो कहां से आता है, तो परसेंटेज से, ratio से और average से, जिसके बारे में हमने डिस्कशन किया था। तो देखिए पहला प्रश्न है आपके स्क्रीन के ऊपर, आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो यहां पर क्या दिया हुआ है, the line graph shows the production and sales in tons of a company. रेखा जो है यहां पर आपको कंपनी के उत्पादन और बिक्री बताती है। तो यहां पर जो ये स्क्वायर वाला है बॉक्स और रेड कलर का लाइन, मतलब स्क्वायर वाला बॉक्स और रेड कलर का लाइन जो कि ग्राफ नीचे चल रहा है, ये आपका सेल्स है। प्रोडक्शन में आप देखेंगे रेड कलर का सर्कल और ब्लैक कलर का लाइन, तो उसके जस्ट ठीक ऊपर में प्रोडक्शन, तो प्रोडक्शन ज्यादा है, सेल्स कम हो रहा है। ये ग्राफ यहां पर बता रहा है और ये टन्स में है। ठीक है, ये जो क्वांटिटी है जैसे 450 लिखा तो 450 टन है। ठीक है, इसका आपको ध्यान देना होगा। और ये ईयर्स में है तो ये ईयर आपका 2015, 16, 17, 18, 19, चा-, 5 वर्षों का यहां पर आपको डेटा दिया गया है। तो आइए इस तरीके से आपने यहां पर समझ लिया क्या दिया है। अब सवाल में क्या दिया है एक एक करके समझते हैं, सॉल्व करते हैं। What is the maximum percentage increase और reduction in the production of the company in comparison to the previous year.
ठीक है, तो what is the maximum percentage increase और reduction in the production of company comparison to previous year. तो देखिए सबसे ज्यादा कहां पर इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ प्रोडक्शन में, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहां पर ऑप्शन है आपके पास और आपको बताना है कौन सा सबसे मैक्सिमम परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज है प्रोडक्शन में। तो आइए समझते हैं, यहाँ पर सबसे ज्यादा जो दिखाई दे रहा है वो यहीं पे दिखाई दे रहा है और आप देखेंगे यहाँ पर 250 का डिक्रीमेंट हो रहा है किसमें, 750 में, यानी एक तिहाई है ये, और एक तिहाई का मतलब क्या होता है, 100 से गुणा करोगे तो ये आपका आ जाएगा 33.33 परसेंटेज। सबसे ज्यादा कमी यहीं पे आ रही है, तो 33.33% की कमी सही है। अब बाकी चीज जो है ये वृद्धि है। अगर आप देखोगे तो कमी तो एक ही जगह हुई थी जहां पर कितने की कमी हुई, 33.33%। बाकी ऑप्शन को यदि आप देखेंगे तो यहां पर ये वाला कमी तो गलत ही हो गया, क्योंकि और कहीं कमी तो दिखाई नहीं दे रही। और बढ़ोतरी की मैं बात करूं तो बढ़ोतरी ज्यादा नहीं हो रही है। अगर यहाँ की बढ़ोतरी बात करें तो 28 इंक्रीज हुआ किसमें, 600 में, मतलब ये अप्रोक्सीमेटली 6 परसेंटेज का इंक्रीज हो रहा है। यहाँ के इंक्रीमेंट की बात करूं मैं तो ये कितने का इंक्रीमेंट हो रहा है, 122 का इंक्रीमेंट हो रहा है, किसमें, 628 में। तो ये भी बहुत ज्यादा इंक्रीमेंट नहीं है, ये लगभग आपका जो इंक्रीमेंट है ये कितना होगा, अगर इसको एक बटे पांच से विभाजित करें यानी 20% के आसपास की वृद्धि हो रही है, जो कि और यहाँ 33% का गिरावट था तो ज्यादा बड़ा है। यहाँ अगर देखें तो 70 का इंक्रीमेंट हो रहा है, 7 का इंक्रीमेंट है 50 में, तो ये तो आपका 14% हुआ। मतलब सबसे ज्यादा जो कमी हुई है वो 33.33% की कमी डायरेक्ट 2018 में हुई, यही आपका उत्तर होगा। ठीक है, तो ग्राफिकली भी आप चीजों को समझिए कि हम सारी चीजों को कैलकुलेट ना करके डायरेक्टली उसी चीज को देख रहे हैं कि सबसे बड़ा गिरावट यहां पर था, तो यही आपका उत्तर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दूसरा सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां पर अब क्या करना है, वही ग्राफ है, तो समझिए क्या दिया हुआ है। How much is the more, how much more is the production for 15-17 taken together than the sales in 16-18। तो आपको प्रोडक्शन चाहिए, तो प्रोडक्शन हमने क्या देखा, ऊपर वाला ग्राफ, वो भी आपको कब का चाहिए, तो 15 और 17 का, मतलब इन दोनों को आपको जोड़ना है इकट्ठा। और इसका डिफरेंस किससे चाहिए, तो आपको यहाँ पर सेल्स के साथ डिफरेंस चाहिए जो कि 16-18 का है। तो 16 में कितना है 525, 18 में कितना है 400। ये इससे कितना ज्यादा है, ये इससे 350 ज्यादा है, और ये इससे कितना ज्यादा है, तो ये इससे 75 ज्यादा है। तो दोनों में आप देख रहे हैं कि डिफरेंस जो है ये प्रोडक्शन वाला ज्यादा है, यहाँ 75 ज्यादा और यहाँ 350 ज्यादा, दोनों को जोड़ देते हैं। 50 यहाँ भेजोगे तो 400, 400 में 25 ज्यादा, तो 425 जो ए इस सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए अब बढ़ते हैं तीसरे सवाल की ओर। यहां से तीसरा सवाल है अब आपकी स्क्रीन के ऊपर, यहां पर क्या दिया हुआ है, what is the percentage approximately of the total production of the company is total sales of the company in all the years together. तो प्रोडक्शन का कितना परसेंटेज जो है, टोटल प्रोडक्शन का कितना परसेंटेज टोटल सेल्स के बराबर है, ये हमें निकालने को बोला गया। तो सेल्स मतलब नीचे वाला ग्राफ, प्रोडक्शन मतलब ऊपर वाला ग्राफ। तो देखिए सेल्स को पहले देख लेते हैं, क्योंकि सेल्स प्रोडक्शन का कितना प्रतिशत है ये आपको बताना है। तो कुल बिक्री कितनी हुई ये देख लेते हैं। देखिए अगर मैं इसको और इसको जोड़ दूं, ठीक है, तो ये बन जाएगा नौ सौ, नौ सौ में अगर इसको भी जोड़ दिया जाए तो तेरह सौ पचास हो जाएगा। तेरह सौ पचास के बाद यहाँ पाँच सौ पच्चीस बचा हुआ एक और पाँच सौ सोलह बचा हुआ एक, इसको अगर जोड़ेंगे तो ग्यारह, ठीक है, ये नौ और यहाँ से आपका बन जाएगा तेईस, ठीक है, टू थ्री नाइन वन। तो टू थ्री नाइन वन जो है हमारा टोटल सेल्स हुआ। ये आपके टोटल प्रोडक्शन का कितना परसेंटेज है, ये सवाल पूछ रहा है। तो देखिए आइए प्रोडक्शन को भी जोड़ते हैं तो ये 500 और 600 1100 हो गया, 1100 में 750 जोड़ेंगे 1850 हो जाएगा। और क्या बचा तो 570 बचा, 628 बचा, ठीक है, 628 भी बचा हुआ है यहाँ पर, 628। तो यहाँ पर आएगा 8, ये हो जाएगा 9 प्लस 5 यानी 14, और यहाँ पर आ जाएगा आपका 9 प्लस 11, मतलब कि यहाँ 20 आ रहा है, three zero four eight, three zero four eight का कितना परसेंटेज है, 3048 जो है आपका टोटल प्रोडक्शन है मल्टीप्लाइड बाय 100। अब देखिए पूरा सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है, ऑप्शंस दूर दूर है, चाहे तो पूरा कैलकुलेट कर सकते हैं, बट समझिए यहाँ पर कि अगर मैं इसका 80 परसेंटेज निकालूं, इसका 80 परसेंटेज, इसका 80 परसेंटेज मतलब इसमें दशमलव आठ मल्टीप्लाई करने पर 80 परसेंटेज आ जाएगा, ठीक है। तो परसेंटेज की वीडियो में हमने देखा था बहुत स्टार्टिंग में ही जब परसेंटेज पढ़ा है कि 80 परसेंट का मतलब होता है दशमलव आठ गुणा करना, तो इसका 80 परसेंटेज होगा कितना, लगभग यहाँ पर 8 से गुणा कर दिया जाए तो बताइए भाई यहाँ पर आएगा फोर जा सिक्सटी फोर, फिर थर्टी टू प्लस इतना करोगे, ठीक है, थर्टी टू प्लस इतना तो 8, यहाँ पर 3 आ रहा है, फिर 3 नीचे आ गया, 24 आ रहा है, ठीक है, और दशमलव आठ है तो यहाँ दशमलव आठ लगभग यहाँ आएगा, और टू फोर थ्री एट से थोड़ा कम है यहाँ पर, मतलब बहुत ज्यादा कम नहीं है, एक परसेंटेज से या दो परसेंटेज के आसपास इसका वैल्यू कम होगा, ठीक है। तो इसका मतलब जो है वैल्यू जो है यही होना चाहिए, 80% से थोड़ा सा कम, तो 78.44 वाला ही सही होगा, क्योंकि आप यहाँ 70% तक नहीं जा रहे, लगभग 70% से काफी ज्यादा 80% के करीब है, तो यही वाला वैल्यू इसका उत्तर होगा, ठीक है। अंदाजे ये समझ में आ रहा है कि 80% के आसपास होगा, क्योंकि इसका 8 गुना जो है 24 होता है और 24 से थोड़ा छोटा है 23, इसलिए यहाँ पर 80% से मैंने चेक किया है। तो आपको पूरा कैलकुलेटिव जो सवाल आते हैं उसको पूरा कैलकुलेशन नहीं करना है, थोड़ा सा अंदाजे काम करना है ताकि आपका जो है टाइम बचे एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ अब ratio के ऊपर सवाल है, what is the total production, ratio of total production from 15 16 taken together. 1516 का टोटल प्रोडक्शन एक साथ ले लीजिए तो 1228 1228, अनुपात 17 और 19 का सेल्स ले लीजिए, 17 और 19 का सेल्स मतलब 500 516 दोनों को जोड़ोगे तो 1016 आएगा, ठीक है। इन दोनों का अनुपात आपको निकालना है। तो देखिए अगर मैं इसे 4 से काटूं चार से काटने पर यह आ जाएगा तीन और ये आ जाएगा तीन सौ सात, ठीक है। इसको यदि मैं चार से काटूं तो पच्चीस और यहाँ पर चार आएगा, मतलब कि तीन सौ सात अनुपात दो सौ चौवन, ये वाला जो उत्तर है ये सही है बिल्कुल, ठीक है। तो अनुपात वाले जो प्रश्न होते हैं काफी आसान होता है। तो data interpretation में भी अगर आप देखेंगे तो कुछ सवाल अनुपात के आते हैं, कुछ average का आता है, ठीक है, कुछ परसेंटेज चेंज का आता है। तो जो आसान लग रहा है ना उसको पहले सॉल्व करना, सेकेंड राउंड में जो कैलकुलेटिव दिख रहा है उसको लगाना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पूरे के पूरे एक घंटे चले गए और आपने कुछ क्वेश्चंस को विजिट ही नहीं किया, ये गलत है। सारे क्वेश्चंस देखने जरूर चाहिए, एक अटेम्प्ट जो है आपका 45 मिनट तक हो जाना चाहिए सारे क्वेश्चंस को देखकर। आखिरी के 15 मिनट में जो अच्छे सवाल होते हैं उसको आप सॉल्व करिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। What is the difference in production in 2015-17 taken together to the sales in 18-19। तो देखिए फिर से इस प्रकार का प्रश्न दोबारा आ गया है, लेकिन अब यहाँ पर आपको प्रोडक्शन लेना है 15-17 का और 18-19 का सेल्स के साथ डिफरेंस पूछ रहा है। 15-17 का जो आपका प्रोडक्शन है वो इतना है, इन दोनों को जोड़ने पर 1350। 18-19 के सेल्स की हम बात करें, 18-19 की सेल्स की हम बात करें तो ये इतना आ रहा है 916, 916, ठीक। तो इसको माइनस करेंगे तो यहाँ 34 आएगा और यहाँ चा-, 4 आएगा, 434 जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर अगला लाइन ग्राफ दिया, तो जब भी लाइन ग्राफ चेंज हुआ तो पहले समझना जरूरी है क्या दिया हुआ है। बोल रहा है इसको स्टडी करिए केयरफुली और इसका आंसर देना है। Given below number of patients in thousands दिया है एमपीसीजी में for 6 months from March to August 2020। तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, 6 महीने का डेटा दिया है। किसका किसका कि पेशेंट्स यानी मरीज जो एमपी में थे और छत्तीसगढ़ में थे इसकी संख्या। दूसरी बात ये थाउजेंड में है। तो अगर मार्च की बात करें तो रेड वाला ग्राफ आपका सीजी का दिखा रहा है, ब्लू वाला ग्राफ जो है एमपी का दिखा रहा है। तो सीजी में 20,000 मरीज थे कब, मार्च 20 में। और अगर हम, अ, एमपी की बात करें तो 15 था, 15 का मतलब 15,000 थे। उसी प्रकार अगले महीने अप्रैल में एमपी में ज़्यादा होगा सा-, साढ़े सत्रह हज़ार और सीजी में कम हो गए 15,000। इस तरीके से आपको ग्राफ पढ़ना है। एक बार ग्राफ पढ़ना समझ गए तो अब फिर आएंगे सवालों पर। तो पहला सवाल यहाँ दिया हुआ है, what is the respective ratio between the number of patients in MP in the month of April, June, August, June, July. तो एमपी का आपको डेटा चाहिए कब कब का, तो अप्रैल का, जून का, जुलाई का, ठीक है। अनुपात किसके साथ, तो सीजी का मार्च, अप्रैल और अगस्त, इन तीन डेटा को आपका ratio चाहिए। तो एमपी की बात करें तो एमपी का जो डेटा है वो है आपका ब्लू कलर वाला, जिसमें आपको अप्रैल, जून, जुलाई चाहिए। तो अप्रैल में देखिए कितना था, अप्रैल, जून, जुलाई की हम बात करेंगे तो यहाँ अप्रैल में आप देख सकते हैं एमपी में ब्लू वाला जो है साढ़े सत्रह पर है, 17.5।
जून और जुलाई का मतलब कितना कितना, 20 और यहाँ पर 30, तो 20 और 30 मतलब 50, दोनों को जोड़ देंगे तो 67.5 आएगा कि नहीं। तो यहाँ मैं लिख लेता हूँ कि इसका वैल्यू जो है 67.5 ये 1000 में है, तो 1000 लिखने की आवश्यकता नहीं क्योंकि ratio है, दोनों तरफ कट जाएगा। अब सीजी के डेटा की बात करें तो रेड वाला ग्राफ है और रेड वाले ग्राफ में भी आपको ध्यान देना है कि मार्च अप्रैल अगस्त में जाना है आपको। तो मार्च में रेड वाला कहां पर है, यहां है, तो ये हो जाएगा 20। मार्च के बाद आपको आना है अप्रैल में, अप्रैल में है 15, फिर आपको आना है अगस्त में, यानी आखिरी में फिर से 15, तो 15 प्लस 15 होता है 30, प्लस 20 जोड़ोगे तो 50 हो जाएगा। मतलब टोटल जो मार्च अप्रैल प्लस अगस्त में सीजी के जो मरीज है वो कितने हैं, 50,000 है। अब दोनों तरफ जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वाला डेसिमल और ये वाला डेसिमल हटाने के लिए यहाँ पर एक 10 से हम मल्टीप्लाई करते हैं दोनों तरफ। अगर मैं 25 से इसे काटूं तो 20 बार कटेगा, 25 से इसे काटने पर 2 बार 50 फिर 175 आ रहा है तो 7 बार कटेगा। Twenty seven point twenty, twenty seven is to twenty जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर? चलिए, अनुपात वाले सवाल जो है थोड़े आसान होते हैं, इसको पहले अटेम्प्ट करना। परसेंटेज वाले सवाल या average वाला सवाल जो है उसको सेकंड अटेम्प्ट में करोगे तो भी चलेगा, क्योंकि ratio वाला सवाल फटाफट कैलकुलेट होता है। The number of patients in August 2020 in CG was what percent less than the number of patients in May in MP in 2020। तो सीजी का डेटा चाहिए अगस्त का, एमपी का डेटा चाहिए आपको मई का। तो अगस्त में सीजी का डेटा यानी रेड वाला जो है 15 है, एमपी का डेटा ब्लू में, ब्लू वाला जो डेटा आपका यहाँ पर है वो है 25। आपसे पूछ रहा है ये इससे कितना कम है, तो आप देख पा रहे हैं 10 कम है, किसमें, 25 में, मल्टीप्लाइड बाय 100। 25 का 4 गुना है तो 4 इंटू दस होता है भाई चालीस परसेंटेज, फोर्टी परसेंटेज, ठीक है। तो यही सवाल का सही उत्तर है, C is the correct answer. आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। If the number of patients in MP in September 2020 were 100 by 3% less than the number of patients in CG in August 2020. तो जो सितंबर 2020 में जो डेटा दिया हुआ है, किसका डेटा है ये? मध्य प्रदेश का डेटा है। ये बोला गया सीजी में, जो सीजी में अगस्त 20 में जितने मरीज थे, जितने कितने हैं तो 15,000, इसका एक तिहाई कम है। एक तिहाई करने, कम करने का मतलब दो तिहाई कर देना, जो कि हो जाएगा भाई 10,000, ठीक है, 10,000 है ये। तो ये बोला गया है कि एमपी में जितने थे सितंबर 2022 में was what percentage of patients in CG 2020। तो सीजी के 2020 जून में, जून 2020 में, मतलब यहां पर रेड वाला जो है ये 25 है, तो 10,000 जो है ये 25,000 का कितना परसेंटेज है यही पूछ रहा है। तो इसको काटेंगे 4 बार तो फिर से एक बार 40 परसेंटेज दोबारा आंसर आ रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर भी 40% होगा, बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक? चलिए आगे बढ़ते हैं।
What is the closest difference between the average of the number of patients in MP to that of average of the number of percent, per, uh, patients in CG during the 6 months? देखिए यहाँ पर आपको दोनों के average का डिफरेंस निकालने को कहा गया है, तो आप ये काम कर सकते हैं कि पहले आप डिफरेंस निकाल लीजिए सबका और डिफरेंस का average निकाल लीजिए, रादर देन कि आप सबका average निकाल के फिर डिफरेंस निकालें, क्योंकि यहाँ टाइम बच जाता है। देखिए आपको मैं ये बोल रहा हूँ कि आप या तो ये करेंगे कि 1 2 3 4 5 6 है, इसमें एमपी के जितना है उसको आप जोड़ेंगे डिवाइड बाय 6 करेंगे, ठीक है, सीजी का जितना है उसको आप जोड़ेंगे डिवाइड बाय 6 करेंगे फिर माइनस करेंगे, इसमें थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है। बेहतर ऑप्शन ये है कि आप डिफरेंस लीजिए। देखिए जहां जहां ये ब्लू वाला ऊपर है वहां वहां इसको प्लस लेंगे, ये 15 है ये 25 है, मतलब ब्लू वाला 10 आगे निकल गया, ये बी-, 30 है ये 20 है, मतलब ब्लू वाला जो है ये 10 आगे निकल गया फिर से, मतलब एमपी 10 आगे निकल गया। रेड वाला ऊपर आ गया तो अब माइनस पांच पीछे हो गया ब्लू, फिर से ब्लू वाला ऊपर गया तो 5 ऊपर है, इस तरीके से लिख सकते हैं। अब ब्लू वाला ऊपर है तो 2.5 ऊपर, 2.5, रेड वाला ऊपर है तो ब्लू नीचे हो गया, मतलब माइनस का 5, ये डिफरेंस है, और डिवाइडेड बाय 6 करने पर आपका average निकल जाएगा अप्रोक्सीमेट। प्लस का 5 माइनस का 5 कट गया, माइनस का 5 करोगे 15, 15 प्लस 2.5 करोगे तो 17.5 आ रहा है, डिवाइडेड बाय 6। शुरुआती तौर पे आपको बताया गया था ये हजारों में है, मतलब हजार का मतलब यहाँ 1000 मल्टीप्लाई करोगे तो 3 डे-, जीरो लगेंगे, एक जीरो तो डेसिमल हटाने में जाएगा, 2 जीरो और आएगा, ठीक। इसको यदि डिवाइड करें, देखिए अगर 18,000 होता तो अप्रोक्सीमेटली 3,000 आना था, और इसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू ही चाहिए, क्लोजेस्ट डिफरेंस जो होगा वो 3,000 का ही होगा, ठीक है। तो C is the correct answer, क्योंकि 18,000 में 500 कम है, और अगर इसके पीछे जाना है, ठीक है, 2,500 में जाना है तो काफी कुछ इसमें कम करना पड़ेगा। तो सबसे क्लोजेस्ट जो वैल्यू है वो यहाँ पर 500 जोड़ने पर यहाँ पर 3000 का जो है यही डिफरेंस क्लोजेस्ट दिख रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, if 45% number of patients in month of June 2020 in MP were female, तो यहाँ से आप बता सकते हैं कि एमपी में जो फीमेल है वो भी कब, जून में कितने हैं, तो 45% है किसका, जून में जितने एमपी में थे। तो एमपी का मतलब ब्लू वाला, जून मतलब यहाँ पर, तो ब्लू में यहाँ 20 है तो 20,000 का वैल्यू निकाल लेते हैं कि एमपी में कितने फीमेल्स थे। तो 20,000 से मल्टीप्लाई करोगे 2 जीरो कट जाएगा, 2 से मल्टीप्लाई करने पर 90 आता है और 2 जीरो पहले से, तो नौ, 9,000 जो है इतने फीमेल्स पेशेंट थे, ठीक है, एमपी में, कब, जून 2020 में। दूसरी बात दिया हुआ है ratio of the female employees in MP in June 2020 to CG in August 2020 जो है वो 4:5 है। जैसे ही आपको पता चला 4:5 है तो 4:5 से आप ये बता सकते हैं कि 4 का वैल्यू दिया 9000 तो 5 का वैल्यू जो है वो निकाल सकते हैं। तो सीजी में जो फीमेल एम्प्लॉयज है कब, अगस्त में, अगस्त 20 में, इसका वैल्यू आप निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा भाई 9000 डिवाइडेड बाय 4 मल्टीप्लाइड बाय 5। तो 4 से इन दोनों जीरोस को काटे तो यहाँ पर 25 आएगा, 25 इंटू 5 होता है 125, मल्टीप्लाइड बाय 9 करोगे तो कितना आएगा, 125 मल्टीप्लाइड बाय 9 ठीक है, तो 900 और 225 का मतलब यहाँ पर ऐड हो जाएगा 225, यानी 1125 और एक जीरो एक्स्ट्रा आ जाएगा। 1125 और एक जीरो एक्स्ट्रा कितना आ रहा है भाई? तो यहाँ पर फीमेल्स जो है सीजी में यह है 1125 और एक जीरो एक्स्ट्रा ये वाला, ठीक। इतने फीमेल पेशेंट्स है कब? सीजी में अगस्त में 2022। Find the number of patients in CG in August 2022। सवाल पूछ रहा है कि अगस्त में सीजी में कितने मेल पेशेंट्स है, ये आपको निकालना है। तो देखिए भाई, जैसे ही आपने फीमेल निकाल दिया तो यहाँ पर टोटल तो आपके पास है कि 15,000 थे पेशेंट्स सीजी में, तो 15,000 टोटल है, जिसमें से फीमेल जो यहाँ पर पेशेंट्स है वो कितने हैं, तो इतने हैं। तो यहाँ से मेल पेशेंट्स की जो संख्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 15,000 माइनस ग्यारह हजार दो सौ पचास, और इसका डिफरेंस कितना आएगा, देखिए 15 है, यहाँ पर 11 है, तो ये बन जाएगा 3,750, 3,750। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से कुछ आसान क्वेश्चंस लेंगे हम, आय और व्यय के ऊपर आधारित है। आय का मतलब जो है आपका सॉलिड लाइंस है, व्यय का मतलब यहाँ जो डॉटेड लाइंस है इसके ऊपर यहाँ पर दिया हुआ है। In which year was the maximum difference between income and expenditure? तो इनकम और एक्सपेंडिचर में मैक्सिमम डिफरेंस कहाँ था बताना है। तो देखिए इन दोनों ग्राफ, ग्राफ में जो सबसे ज्यादा गैप आएगा वहीं पर सबसे ज्यादा मैक्सिमम डिफरेंस होगा, जो कि यहाँ दिखाई दे रहा है, यही सबसे मैक्सिमम होगा 2005 में। बाकी कहीं पर भी इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो सी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए यहाँ दिया, what is the percentage decrease in spending from 2002 to 2003। वर्ष 2002 से 2003 में खर्च में कितने प्रतिशत की कमी आई। तो खर्च की बात हो रही है तो खर्च कौन सा है भाई, व्यय का मतलब ये डॉटेड लाइंस है, और तीन दो से आपको तीन में जाना है, 2002 से 3 में, तो 2 से 3 में जब आप जाओगे तो खर्च वाले ग्राफ में आप देखिएगा कि ये यहाँ पर था पहले, जो कि करेक्ट इन दोनों के बीच में है, और ये यहाँ पर आ गया जो कि यहाँ 20 में है। मतलब 27.5 से आप कम करके यहाँ 20 में आ गए। तो अगर मैं इसका अनुपात लूँ तो ये 0 बन जाएगा और ये दशमलव हट जाएगा। 25 से काटने पर ये बन गया 11 और 25 से कटने पर ये बन गया 8। तो आप समझिए यहाँ पर जो वैल्यू कम हो रही है 3 की कमी हो रही है, और 3 की कमी किसमें हो रही है, 11 में, मल्टीप्लाइड बाय 100। एक बटे ग्यारह का मतलब होता है nine point zero nine percent, और जब ये 3 है तो ये हो जाएगा twenty seven point two seven percentage, approximate value है। तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू की बात करें तो टू सेवन को आप 3 लिख सकते हैं, तो अप्रोक्सीमेटली इसमें twenty seven point three percentage की कमी हो जाएगी। क्लियर है? इस तरीके से आपको डेटा रीड करना आना चाहिए। ठीक है, ये आपका जो है करोड़ रुपए में था और ये आपका जो है आय और व्यय दिया हुआ था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उस करोड़ की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आप यहाँ प्रतिशत निकाल रहे हैं और प्रतिशत में प्रारंभिक मूल्य अंतिम मूल्य का ratio लेने से कोई इसमें फर्क नहीं पड़ता, परसेंटेज सेम आता है, ये बात आप जानते हैं।
What is the percentage increase in income from 2001 to 2002? Income का इंक्रीमेंट पूछ रहा है एक से दो जाने में, तो एक से दो जाओगे तो यहाँ इनकम कहाँ है, एक्सपेंडिचर कहाँ है, इसको थोड़ा समझना। इनकम 2001 में जो है वो यहाँ पर है 20 में, और एक्सपेंडिचर यहाँ पर जो है वो 35 है, मतलब 20 से आपने बढ़ाकर कितना कर दिया तो 35 कर दिया। अब कोई आपसे परसेंटेज पूछे तो कहना कि 15 बढ़ रहा है, 15 का इंक्रीमेंट जो है 20 में हो रहा है, मल्टीप्लाइड बाय 100, अगर आप इसको 20 से काटो तो 5 आएगा, 5 इंटू पंद्रह होता है पचहत्तर परसेंटेज, सेवेंटी फाइव परसेंटेज। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए तो अगला सवाल यहाँ पर दिया हुआ है लाइन ग्राफ के ऊपर आधारित है। कंपनी ए और कंपनी बी के ऊपर यहाँ पर लाइन ग्राफ दिखाई दे रहा है, निर्यात और आयात का अनुपात है। मतलब कि अगर यहाँ हम बात करें कंपनी ए की, तो कंपनी ए के निर्यात और आयात का जो अनुपात है वो यहाँ डॉटेड लाइंस में दिया है और कंपनी बी का जो है वो स्ट्रेट लाइन में दिया हुआ है। तो अगर यहाँ पे आप देखेंगे कंपनी ए की बात करूं मैं, तो इसका 2001 में जो डेटा दिया है यहाँ पर 1.25 दिया हुआ है। तो 2001 की बात करें, income of A divided by income of B जो है ये कितना होगा, तो पांच अनुपात चार होगा। कैसे, मैंने इसको फटाफट लिख दिया क्योंकि मुझे यहां दिखाई दिया 1.5, 1.5 का मैंने माइंड में कैलकुलेशन किया, 1.25 को 100 से मल्टीप्लाई और 100 से डिवाइड किया, ये मैंने माइंड में किया। जैसे ही इतना करने पर 125 डिवाइडेड बाय 100 आ रहा है और आप इसको 25 से काट के 5 डिवाइडेड बाय 4 लिख सकते हैं। यहां तक आप मेरी बातों से सहमत होंगे। उसी प्रकार अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए भाई कि यहां पर जो कंपनी, अ, बी है, इस कंपनी बी का 2003 में क्या डेटा है, तो 2003 में कंपनी बी, बी का income of B divided by expenditure of B की हम बात करें तो यह सात अनुपात चार होगा। कैसे मैंने लिख दिया, क्योंकि कंपनी बी का जो डेटा यहाँ पर दिया हुआ है 2003 में, ये 1.75 पर जाकर रखा हुआ है और 1.75 का मतलब आप सब जानते हैं, इसको मैं एक सौ वन सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाय सौ लिख सकता हूँ। 25 से काटोगे तो नीचे 4 और ऊपर 7 आएगा। क्लियर है? इस तरीके से आप यहाँ पर इस डेटा को जो दिया हुआ है उसको रीड कर सकते हैं। अब समझते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या प्रश्न दिया है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ये पहला प्रश्न यहाँ दिया हुआ है, if the total exports of company A in 2001 and 2002 were 90 crore, so what is the total imports of company in the these two years. तो एक्सपोर्ट ऑफ ए दिया हुआ है आपको कब, जीरो वन में, प्लस एक्सपोर्ट ऑफ ए दिया है आपको जीरो टू में, इसका टोटल वैल्यू जो है 90 करोड़ दिया हुआ है। आपको बताना क्या है कि इनकम ऑफ ए इसी वर्ष में zero one plus income of A zero two में टोटल कितना है, ये आपको फाइंड करने को बोला गया। सवाल समझ में आ रहा है? आपको यहां पर दिया है कि यदि कंपनी ए का वर्ष 1 और 2 में कुल निर्यात जो था 90 करोड़ का था, तो इनका कंपनी का कुल आयात कितना था, ये आपको निकालने को बोला गया। समझिएगा यहां पर आपको यहाँ पर इनकम और एक्सपेंडिचर का ratio दिया हुआ है, इनकम एक्सपेंडिचर का ratio दिया हुआ है, लेकिन ये नहीं दिया कि इस 90 करोड़ में से यहाँ क्या 45-45 करोड़ बटा हुआ है, या यहाँ पर 40 और यहाँ पर 50 करोड़ बटा हुआ है, कि यहाँ पर 30 करोड़ की यहाँ 60 करोड़ बटा हुआ है। तो ये डेटा मिसिंग है कि इस 90 करोड़ में से एक्सपेंडिचर ऑफ ए का कितना हुआ 2001 में और कितना हुआ 2002 में, क्योंकि आपके पास इन दोनों का तो अनुपात है, इनकम ए का जो 2001 में हुआ और एक्सपेंडिचर ए का जो 2001 में हुआ, इसका अनुपात हमारे पास है। साथ में इनकम जो ए का 2002 में हुआ और एक्सपेंडिचर जो ए का 2002 में हुआ वो यहाँ पर दिया हुआ है इस ग्राफ में, लेकिन ये नहीं बताया ना कि 90 करोड़ में से एक्सपेंडिचर ए का 2001 में कितना हुआ, 2002 में कितना हुआ, ये नहीं बताया, इसलिए आप इस, इस डेटा को कैलकुलेट नहीं कर सकते। आपका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है, if there is 40% increase in the import of company B in the year 2003 then what will be the ratio of export and increase import in that year. देखिए सवाल यहाँ पर दिया है कि निर्यात तथा आयात का अनुपात आपको यहाँ दिया हुआ है बी का 2003 में, जो कि हमने शुरुआती तौर पे देखा था। निर्यात का मतलब होता है एक्सपोर्ट जो है बी का 03 में 2003 में, अनुपात इंपोर्ट जो है बी का 03 में मतलब 2003 में। तो निर्यात और आयात का जो अनुपात है वो कितना दिया हुआ है आप देख सकते हैं। ये वाला ग्राफ जो डार्क लाइन है ये बी का ग्राफ है जो कि 2003 में 1.7 पर है, 5 पर है, ठीक है, 1.75 पर है। 1.75 का मतलब 175 बटे 100 और 25 से काटोगे तो ऊपर 7 नीचे 4 आएगा, मतलब कि जो वैल्यू है 7 अनुपात 4 बन गया, करेक्ट। सवाल में दिया हुआ है कि यदि हम यहाँ पर if there is 40% increase in the imports, इस इंपोर्ट में हम 40% बढ़ाते हैं, जब भी कोई वैल्यू 40% बढ़ जाता है तो ये वैल्यू अपना 140% होता है, 140%, 140 डिवाइडेड बाय 100। तो केवल इसको आपने इतने से बढ़ाया, ठीक है। तो अगर मैं 7 से इसे काटूं, अनुपात आपको क्या करना था, एक्सपोर्ट का और इंपोर्ट के बढ़े हुए वैल्यू का ratio निकालना था। 7 से इसको काटोगे तो 20 आएगा, 20 से काटोगे तो 5 आएगा। इस 5 को दूसरे तरफ भेज देते तो 5 ratio 4 जो है सवाल का सही उत्तर होगा। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए, in how many years out of the given years does the export of company A exceeds the import. देखिए सवाल में दिया है एक्सपोर्ट ऑफ कंपनी ए जो है exceeds the imports of company A, मतलब इंपोर्ट को अगर मैं दूसरे तरफ ले आऊं तो export of A divided by import of A जो है एक से बड़ा होना चाहिए। एक से बड़ा जब भी हुआ तो यहां पर अनुपात ही तो दिया है, तो एक का मतलब है यहां ये वाला लाइन, ये वाला लाइन है, ठीक, और इसके ऊपर जितने वर्षों में होगा वही होगा आपका उत्तर कि इतने वर्ष आपका जो है export of A greater than import है। और एक ही कंपनी की बात करें तो जो डॉटेड लाइन है वो वाला है, तो डॉटेड लाइन के ग्राफ को कहां कहां जा रहा है एक बार ध्यान देंगे। यहां तो 1 था, इसको नहीं गिन सकते, ये ठीक है 2001 में इसके ऊपर है, 2002 में भी इसके ऊपर है, 3 में सीधा सीधा इसके नीचे आ गया, 4 में तो बराबर है, लेकिन बराबर नहीं ले सकते क्योंकि यहां बोला है एक्सीड्स, एक्सीड्स का मतलब बराबर नहीं होता। तो आखिरी वाला जो है 2005, मतलब 1, 2 और 3 वर्ष में ऐसा हो रहा है, तो सी आपका सही उत्तर होगा। क्लियर। चलिए Next question, if the year 2002 company B exports was 50 crore, so what is the import of the company in that year? देखिए भाई, एक्सपोर्ट जो है कंपनी बी का, ठीक है, 2002 में डिवाइडेड बाय जो इंपोर्ट है कंपनी बी का 2002 में, इसका डेटा आप यहां से निकाल सकते हैं। एक्सपोर्ट जो रहा कंपनी बी का 2002 में और इंपोर्ट जो रहा यहां पर 1.25 दिया हुआ है। 1.25 का मतलब क्या होता है अभी तक आप जान ही चुके होंगे, इसका मतलब है पांच बटे चार, ठीक है, तो फाइव बाय फोर आ गया। एक्सपोर्ट की बात करें तो एक्सपोर्ट सवाल में दिया है 50 करोड़, 50 करोड़ का है, तो अगर 5 बराबर 50 करोड़ है तो 4 बराबर कितना होगा, इसको काट दीजिए, 10 बार कटेगा, तो इंपोर्ट जो हुआ बी का जीरो टू में वो हो जाएगा 40 करोड़ का, 40 करोड़ का, ठीक। तो ए जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, in which of the given years will the difference between export and import be maximum. देखिए अब यहां पर एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में जो डिफरेंस है वो कब मैक्सिमम होगा ये हम नहीं बता सकते, क्योंकि ये एक ratio है और ratio में जब तक वैल्यू नहीं दे सकता तब तक हम ये वैल्यू नहीं डिटरमाइन कर सकते, तो इसलिए इस सवाल का भी उत्तर जो है ये डी होगा, ठीक है। अब आते हैं हम Table Graph में, जिसको हिंदी में हम सारणी कहते हैं। देखिए Table Graph जो है सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला सवाल है आपके SSC के एग्जाम में। देखा जाए तो Table Graph के भी क्वेश्चन इन्हीं तीन टॉपिक से देखने को मिला है, ratio से, परसेंटेज से, average से, जिसके बारे में मैंने कई बार आपसे चर्चा किया है। Table Graph जो है कुछ इस तरीके से दिखता है जिसमें रोज और कॉलम्स में कुछ वैल्यूज अरेंज रहते हैं, रोज में कुछ वैल्यूज और कॉलम्स में कुछ वैल्यूज। अब यहां पर कुछ वैल्यूज इस तरीके से आपको दिए जाएंगे, ठीक है। हो सकता है यहाँ पर कुछ कंपनी हो ए बी सी डी, यहाँ पर कुछ सेल्स फिगर हो, या कुछ भी फिगर्स आपको यहाँ पर दिया जा सकता है, ठीक है। प्रॉफिट कितना हो रहा है या कितने कार्स बेचे जा रहे हैं, या इस तरीके का कुछ भी डेटा आपको दिया जा सकता है। हो सकता है वर्षों के ऊपर डेटा हो, फिर आपको बस डेटा निकालना आना चाहिए। एक बार आप डेटा पढ़ना सीख गए तो यहां से बाकी कुछ भी प्रश्न आए, चाहे वो average का प्रश्न हो, चाहे ratio का प्रश्न हो, ठीक है, चाहे वो परसेंटेज का प्रश्न हो, एक बार डेटा निकल गया तो बाकी कॉन्सेप्ट आप लोग जानते हैं, तीनों हमने कवर करके रखा हुआ है। बस डेटा निकालिए और सवाल को सॉल्व करिए। देखिए तो पहला सवाल यहाँ पर दिया हुआ है, study the table and answers the following questions, ठीक है। Question that follows, the table shows the annual consumption in 100 tons of tea in 5 states A B C D E across 2014 to 2019। तो 14 से 19 मतलब कितने वर्ष है भाई, 1 2 3 4 5 6 वर्ष है, और A B C D E 5 अलग-अलग यहाँ पर स्टेट्स दिए हुए हैं, जिसका आपको यहाँ पर डेटा दिया है कि कितना कंजम्पशन हो रहा है टी का। और ये 100 टन्स में, 100 टन्स का मतलब अगर 112 है तो 112 100 टन होगा, 130 है तो 130 100 टन होगा, 136 मतलब 136 100 टन होगा। इस तरीके से आपको डेटा रीड करना है। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है the consumption of tea in which state and year is closest to the consumption of A over the 6 years. तो ए का कंजम्पशन जो है आपको निकालना होगा पहले। राज्य ए की चाय का औसत खपत जो है, खपत नजदीक रही किस राज्य के और किस वर्ष में यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहली बात, ए के खपत की बात करें तो इसको देखकर क्या समझ में आ रहा है, अंदाजे में लूं तो यहाँ पर मैं एक वैल्यू ले लेता हूं 125, मान के चलते 125 average है। डिविएशन के जरिए आप कैलकुलेशन करेंगे तो आसान रहेगा। डिविएशन के जरिए अ-, अगर मैंने मान लिया 125 average है तो पहला वैल्यू जो है इससे 13 कम है, माइनस तेरह कर लेते हैं। ये दूसरा वैल्यू जो है इससे 3 कम है, माइनस तीन कर लेते हैं। तीसरा वैल्यू 124, एक कम, माइनस एक कर लेते हैं। चौथा जो वैल्यू है इससे 7 ज्यादा है और ये पांचवा वैल्यू इससे 10 ज्यादा है, 135 इससे 10 ज्यादा है और आखिरी वाला वैल्यू जो है इससे 28 ज्यादा है, ठीक है। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो ये 13 और 4 17 होता है, 17 और ये प्लस का 17 माइनस का 17 कट गया तो 28 का डिविएशन आ रहा है। कितने का डिविएशन आ रहा है? 28 का, और प्लस 28 है तो प्लस का 28 डिवाइडेड बाय 6, मतलब देखिए कितना आएगा, 125 प्लस ये आ जाएगा 4.6666, इस तरीके से चलेगा, मतलब 129.6 के आसपास जो है इसका average आ रहा है। तो जिस जो वैल्यू इसके निकटतम होगा वही हमारा उत्तर होगा, क्योंकि आपको यही निकालना है किस राज्य का किस वर्ष का चाय का खपत इस खपत यानी कि इसके, आ, राज्य ए के चाय के औसत खपत के नजदीक है, क्लोजेस्ट है, ये आपको निकालना है। तो सी का 2016 बताइए कितना है, 2016 का सी में देखोगे तो 142 आएगा। बी का 2014 में देखोगे तो यहाँ पर बी का 2014 में 130, यही क्लोजेस्ट है, इससे ज्यादा क्लोज क्या होगा। ई का 2019 की बात करें तो लास्ट वाला 187 है, बहुत दूर हो गया। डी का 2018 की बात करें तो डी का 2018 में 151 है, ये भी दूर है। सबसे क्लोजेस्ट जो है वो बी का है 130, यही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, by what percentage is the total consumption of coffee in state D in 2014 to 2016 less than the total consumption of coffee in state A B C D E, A B C E in 2015, correct to one decimal. तो देखिए आप परसेंटेज की बात हो रही है तो पहले 2014 से 16 तक का डी राज्य में जाना है आपको। तो डी राज्य में मतलब ये वाला राज्य चौथा कॉलम का, और 2014 से 16 मतलब पहले के 3 वर्ष, और डी रा-, राज्य मतलब कि यहाँ पर चौथा कॉलम। तो इन तीनों को आपको जोड़ना होगा। 5 प्लस 4 हो गया 9, 140 प्लस 140 280 होता है, जिसमें अगर एक भी जोड़ दिया जाए तो 380 आ जाएगा, 389। तो 389 हो गया, ठीक है। और 2016 में राज्य ए बी सी और ई की बात हो रही है, तो 2016 की बात करते हैं तो ए बी सी और ई की बात हो रही है, तो इसको जोड़ना है हमें। बताइए भाई कितना आएगा, चार प्लस चार हो गया आठ, आठ प्लस दो हो गया दस, दस प्लस दो करोगे तो बारह आएगा, दो हासिल एक, एक प्लस दो तीन प्लस तीन हो गया छह प्लस चार दस, और इस दस में तीन जोड़ोगे तो तेरह आएगा, तीन हासिल एक, one plus one two three four five, ठीक है, फाइव थर्टी टू। तो ये बताना है आपको कि ये इससे कितना प्रतिशत कम है। तो बताइए भाई कितना प्रतिशत कम, by what percentage is the total consumption of coffee from D is less than this. तो आपसे ये पूछ रहा है कि इससे कितना कम है। तो देखिए अगर मैं 400 से देखूं तो 400 से ये 132 ज्यादा है और 400 से 11 कम है, मतलब टोटल जो डिफरेंस आएगा वो 143 का आएगा, इसमें 143 का डिफरेंस, और वो भी किसका, तो 532 का मल्टीप्लाइड बाय 100, ठीक। अगर यहाँ पर हम इसका 30 परसेंटेज वैल्यू निकालें, इसका 30 परसेंटेज वैल्यू निकालें तो 3 से गुणा करने पर वैल्यू जो आएगा 6 टाइम्स आएगा, ठीक है, 6 जा, और यहाँ पर 9 आ जाएगा, 15.96, 159 आ रहा है, मतलब 30% से ज़्यादा तो नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। अगर मैं इसका 25% मान निकालूं तो बटे चार करना पड़ेगा, बटे चार करने पर 130 आ रहा है, 13 और 12 आ रहा है, मतलब 133। ये 133 से ज़्यादा है, मतलब 25% से थोड़ा ज़्यादा रहेगा। कितना ज़्यादा रहेगा, तो देखिए ये अगर 133 है तो 10 और ज़्यादा है, 10 और ज़्यादा का मतलब अगर मैं इसका 1% निकालूं या 2% निकालूं, 2% निकालने पर इसका जो वैल्यू है ये लगभग हो जाता है 10 पॉइंट, ठीक है, 10 पॉइंट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, 10 पॉइंट मतलब इससे 10 से थोड़ा ज़्यादा होगा, मतलब 27% तो नहीं है, 25% में 2% जोड़ने पर 27% आ रहा है, 27% से थोड़ा सा कम है, तो वैल्यू जो है ये होगा 26.7%। तो अप्रोक्सीमेशन भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि अगर 25% वैल्यू 133 है, अब 10 और जोड़ने पर वैल्यू आ रहा है, और 10 जो जोड़ रहे हैं वो यहाँ पर 1% से 2% के बीच में है, तो 25% में कितना और जोड़ना है, 1% से 2% के बीच में, यानी 1.7% के आसपास, तो 26.7% जो है अप्रोक्सीमेटली इसका उत्तर होगा। ठीक, चाहे तो आप पूरा डिवाइड कर सकते हैं, बट उसकी आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर आपकी स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ दिया ईयर 2014, 15, 16, 17, 18, car A B C D E. ये क्या है, shows the table of different cars का प्रोडक्शन दिया, उत्पादन दिया हुआ है। अब आपको निकालना है average, average production of cars in 2018 is, is approximately what percent less than the total production of D in 15 and B in 17 taken together. तो सबसे पहले आपको average निकालना है 2018 के कार का, तो 2018 के कार का average ये होगा, ठीक है, इसमें भी आप अगर जोड़ना चाहते हैं तो पहले आप देखिए, अगर मैं इसको 72 को और 68 को जोड़ दूं तो 140 आएगा, करेक्ट। साथ में अगर मैं इस 56 को और 64 को जोड़ दूं तो 120 आएगा, बच गया 65। तीनों को जोड़े तो 5 यहां पर, 10 यहां पर, 12 यहां पर, 325 आ गया। इसका average निकालना है तो डिवाइड बाय 5 कर लेते हैं। average कितना आ जाएगा, 65 आएगा। Average production of cars in 2018 is what is approximately what percent less than the total production of D in 15, D in 15 and B in 17 taken together. तो इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो इन दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आ रहा है 120 आ रहा है। ये वैल्यू इससे कितना कम है यही पूछ रहा है। तो अगर हम देखें तो ये इससे 55 कम है, तो 55 जो है 120 का कितना प्रतिशत है यही आपसे पूछ रहा है सवाल में। ठीक, एक जीरो इससे कट जाएगा, मतलब जो वैल्यू आ रहा है 550 डिवाइडेड बाय 12 आ रहा है। चार बार 48 से कटेगा, 48 के कटने के बाद 70 आ रहा है, तो 45.83, ठीक है, इसके आसपास आएगा 45.83। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला सवाल, what is the ratio of the total production of A cars in 2017 and C cars in 2015 taken together? तो ए का 2017 में, सी का 2014 में, ए का 2017 में, सी का 2014 में, इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो 120 आएगा। और साथ में अनुपात इसका लेना है किसके साथ, बी का 2014 में। अब यहां से मैं ब्लू कलर में इसको कर लेता हूं, बी का 2014, सी का 2017 और ई का 2018, इन तीनों को जोड़ना है। तो देखिए अगर मैं यहां पर 64 और 46 को जोड़ दूं, चार जोड़ने पर 50 आ रहा है, 50 प्लस 60 110 हो गया, 110 में अगर 50 को जोड़ोगे तो 160 आएगा, 160, ठीक है। 40 से काट लिया जाए तो यहां पर 3, यहां पर 4 आएगा, तो तीन अनुपात चार सवाल का सही उत्तर है। D is the correct answer for this question. Clear है, समझ में आ गया? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पर, total production of A in 2016, A in 2016, E in 2014, E in 2014, E का 2014 में ये वाला डेटा लेना है। Taken together is what percent of C in 14 to 18, C in 14 to 18, C in 14 to 18, इसका कितना परसेंटेज है निकालना है। तो देखिए सिंपल है, आपको बस ये दोनों जोड़ना है। पहले इन दोनों को जोड़ोगे तो 46 और 44 को जोड़ोगे तो 90 आएगा, डिवाइडेड बाय सी की बात करें तो इसको टोटल करना है, तो 45 प्लस 45 90 होता है, चौवन प्लस छप्पन एक सौ दस होता है, एक सौ दस और नब्बे कितना हो गया, आप कहेंगे 200 हो गया, और यहाँ 50 और है तो 250 हो जाएगा इसका टोटल वैल्यू। इसका कितना परसेंटेज है यही निकालने को बोल रहा है। जीरो जीरो कट गया, 25 इसको चार बार कटेगा, चार गुने नौ जो है छत्तीस होता है, 36% सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। D is the correct answer for this question. यहां पर समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। If the data related to the production of type D cars is represented in pie chart, then what will be the central angle of sector represented by the production in 2017? तो टाइप डी कार को, टाइप डी कार को यदि हम डेटा जो है इसको हम पाई चार्ट में रिप्रेजेंट करें तो पाई चार्ट जो है पिछले क्लास में हमने डिस्कस किया था, कुछ इस तरीके से दिखता है। इसमें बोल रहा है 2017 का जो संगत कोण बनेगा वो कितने का बनेगा। तो 2017 के लिए आपको ये 65 दिया हुआ है, तो 65 का वैल्यू है। टोटल की बात करें तो ये पूरा का पूरा सम हो जाएगा, ठीक है। ये इसका फ्रैक्शनल वैल्यू होगा कि 17 का डेटा पूरे के पूरे डी का डेटा का कितना है वैल्यू है। इसमें 360 डिग्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि टोटल जो एंगल होता है वो 360 डिग्री का होता है। तो अगर इसको जोड़ते हैं कितना आएगा बताइए, यहां पर 8 और 8 और ये 3 प्लस 5 भी 8 है, तो 3 बार 8 जुड़ गया, 3 बार 8 मतलब 24 प्लस 6 जोड़ोगे तो 30 आ जाएगा, 0 हासिल 3, ठीक है, हासिल 3, 6 प्लस 6 प्लस 6 18 होता है और 5 प्लस 4 जो है 9 होता है, 18 प्लस 9 27 प्लस 3 तो 300 आ गया। तो ये आपका टोटल यहाँ पर एंगल का फ्रैक्शन वैल्यू और टोटल एंगल आप जानते हैं 360 डिग्री का होता है, तो 360 डिग्री ये वैल्यू देगा 2017 में कितने का एंगल बनेगा, ठीक। यदि मैं इसे 60 से काटूं तो पूरा का पूरा 5 बार कटेगा ये, और ये आपका 6 बार कटेगा। 5 से अगर इसको काटा जाए तो 13, 13 इंटू 6 जो है 78 डिग्री होता है, 78 डिग्री मतलब डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए चलिए एक और सिमिलर पैटर्न का क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर आपका जो डेटा दिया हुआ है, यहाँ पर आपका टोटल प्रोडक्शन दिया है, कार्स यहाँ है, ईयर यहाँ पे आपको बताना क्या क्या है कि बी का 2015 और डी का 2016, तो बी का 2015 और डी का 2016, इसको अगर हम एक साथ ले लें, साथ में क्या करना है हमें, कार ई का पांचों वर्ष का लें, तो ये बताना है कि पहला वाला परसेंटेज कितना लेस है। तो ई का टोटल 5 इयर्स में देखना होगा टोटल कितना आ रहा है। तो देखिए ये तीन प्लस सात दस होता है, चार और ये आठ और आठ बीस होता है, तो बीस प्लस दस जो है हो गया तीस, थर्टी, तीन कैरी फॉरवर्ड, ठीक है। तो ये छह प्लस छह प्लस छह अट्ठारह हो गया, यहाँ पांच प्लस चार नौ है, अट्ठारह प्लस नौ जो है सत्ताईस होता है, तीन हासिल था तो तीन सौ आ जाएगा। मतलब यहाँ पर ई का जो टोटल है ये आपका 300 है। साथ में हम बात करें बी का 15 का प्लस डी का 16 का, इसको हम जोड़ लें तो यहाँ 66 और यहाँ पर इतना, मतलब ये कितना हो गया, 140 हो गया, करेक्ट। तो अगर हम अनुपात ले लें तो ये बनेगा 15 और ये बनेगा 7। सवाल में पूछ रहा है आपसे कितना कम है, तो 8 कम है डिवाइडेड बाय 15 मल्टीप्लाइड बाय 100, यही आपका आंसर होना चाहिए। तो 800 डिवाइडेड बाय 15, बताइए भाई कितना आएगा। देखिए 50 तो आएगा, 5 बार 75 से कटता है, 75 से कटने के बाद 50 आ रहा है तो 3 बार 45, फिर 5 आ रहा है तो पाँच बटे पंद्रह मतलब एक बटे तीन, fifty three one by three percentage, fifty three one by three percentage, यानी सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, the average production of type A cars during the 5 years is what percentage of the total production of type C cars during the 5 years? तो आपको बताना है average production of A during the 5 years was what percent of the total production of car C during the 5 years. तो आपको ए का average निकालना है, इसका average, ठीक है। तो मान के चलते हैं कि इसका average जो है वो 55 है। कितना है? 55 है। 55 अगर हुआ तो ये वाला वैल्यू जो है माइनस का 9 होगा, ये जो वैल्यू है माइनस का 2 होगा, नेक्स्ट वैल्यू जो है प्लस का 1 होगा, अगला वैल्यू प्लस का 3 होगा, और लास्ट वाला जो वैल्यू है 67, ये आपके प्लस का 12 हो जाएगा, करेक्ट। डिवाइडेड बाय 5, ये आपका average दे देगा, ठीक। तो बताइए कितना आ जाएगा। देखिए अगर ये 12 है प्लस 13 है प्लस 3 है, तो ये प्लस वाले वैल्यू को हम देखें तो 12 प्लस 3 हो गया 15 प्लस 1 16, 16, और इसकी बात करें तो माइनस का 11 हो गया, मतलब ओवरऑल जो है ये जो वैल्यू है ये प्लस का 5 हो गया, और 5 बाय 5 मतलब प्लस का 1, मतलब हमने जो average माना है वो थोड़ा सा कम है, इसमें एक जोड़ना पड़ेगा, 56 average है ए का, ठीक है। ए का 5 वर्षों का जो औसत है उत्पादन वो है 56 का। सी के गाड़ियों का कुल उत्पादन निकालना है, तो सी के गाड़ियों का कुल उत्पादन बताइए कितना होगा, इसका टोटल आपको चाहिए, तो बताइए कितना आएगा। देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये 3 और ये 7, 3 प्लस 7 10 होता है, 4 प्लस 5 9 प्लस 1 भी 10 होता है, तो 20 तो यहाँ पर आ गया, 0 हासिल 2, 2 को आगे भेज देते हैं। अब एक दो को यहाँ भेज दीजिए, 2 में से एक को यहाँ और एक को यहाँ, तो 4 और 4 दोनों 5 बन जाएंगे, बाकी तीनों में 5 5 5 है, यानी 5 5 25 हो गया, मल्टीप्लाइड बाय 100, ठीक है। बताइए कितना आएगा। तो 25 से डिवाइड करना है, इससे बढ़िया होगा कि मैं ऊपर नीचे 4 से गुणा कर लेता हूं। 4 से गुणा करने का मतलब इसको भी 4 से गुणा करना, और इससे ये होगा कि ये वाला आपका 1000 बन जाएगा, दो जीरोस तो यहाँ पे कट गए, ये चार से मल्टीप्लाई करोगे तो 224 आ रहा है, और क्योंकि नीचे एक जीरो है तो 22.4 इसका सही उत्तर होगा। ए इस सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? चलिए अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूं और इसी के तहत SSC CGL प्रोग्राम का maths का जितने भी लेक्चर की सीरीज थी खत्म हो चुका है। आप लोगों ने कई बार पूछा भी था सर सिलेबस कब कंप्लीट होगा, हमने बताया भी था थर्टी फर्स्ट मार्च को, यानी कि मार्च के एंड तक कंप्लीट होगा। एक दिन एक्स्ट्रा हमने लिया है, ठीक है। और इसके साथ जो है इस वीक को हमने कंप्लीट भी कर लिया। आने वाले वीक में यानी कि सैटरडे को आपको इसका प्रैक्टिस शीट भी प्रोवाइड होगा। नेक्स्ट वीक ऑनवर्ड्स प्रैक्टिस होगा, केवल क्वेश्चंस और जो भी कॉन्सेप्ट, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट हो जो मैंने डिस्कस नहीं किया, ऐसे कुछ नए कॉन्सेप्ट्स, प्रीवियस ईयर पैटर्न के ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चंस हम लेंगे, एक दो मॉडल पेपर भी आपको सॉल्व करवाएंगे और कुछ प्रैक्टिस सेशन जो हमने खुद बनाए हैं, खुद से डिजाइन किया, ऐसे कुछ क्वेश्चंस भी आपसे डिस्कस करेंगे। तो अप्रैल का महीना अभी बाकी है और cgl वालों के ऑल द बेस्ट, क्योंकि आपके पास बहुत कम समय बचा, बचा हुआ, बहुत अच्छे से तैयारी करना है, अभी काफी कम समय है, तो आप फुल यहाँ पर मॉक टेस्ट वगैरह लगाइए और साथ में जिस भी सोर्स से आपको अवेलेबल है मॉक टेस्ट आप लगाइए। जो SSC CHSL के एस्पायरेंट्स हैं, आपके पास अभी दो महीने का समय है, तो अच्छे से यूटिलाइज करिए, self study, practice, practice session attend करिए, ठीक है, और अपने प्रैक्टिस को एक अच्छे लेवल पे ले जाइए। दो महीने का समय आपके पास अभी भी है। कई लोग पूछ रहे थे कि सर अभी तो दस दिन पहले मैं ज्वाइन किया हूं और मैं, मुझे, मेरे पास अभी तक मेरे पास समय नहीं है, तो काफी समय है आपके पास। ऐसे भी बच्चे हैं जो तीन चार हफ्ते में पढ़कर इसको क्रैक किए, दो महीने का समय है, पूरा का पूरा सिलेबस आपके पास यूट्यूब चैनल में, इस यूट्यूब चैनल में अपलोडेड है, उसको अच्छे से करिए, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए इसको लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि आपके लाइक सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हमेशा हाई रहता है कि हम और अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करें। चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूँ। आने वाले वीडियोस में कुछ प्रैक्टिस सेशंस के साथ मिलेंगे। थैंक यू सो मच. इस वीडियो में इतना ही।